FactYafiction.
भारतीय पुलिस हो या सेना, इनसे जुड़े हुए हर मामले बेहद सतर्क और संजीदा होते हैं और इन मामलों में अंधविश्वास की कोई जगह नहीं होती। ये कहानी है भारतीय सेना के विश्वास की, जो वास्तविक होकर भी अविश्वसनीय है। एक सैनिक है जो मरणोपरांत भी अपना काम पूरी मुस्तैदी और निष्ठा से कर रहा है। मरने के बाद भी वो सेना में कार्यरत है और उसकी पदोन्नति भी होती है। हैरान करने वाली ये दास्तान है बाबा हरभजन सिंह की। 30 अगस्त 1946 को जन्मे बाबा हरभजन सिंह 9 फरवरी 1966 को भारतीय सेना के पंजाब रेजिमेंट में सिपाही के पद पर भर्ती हुए थे। 1968 में वो 23वें पंजाब रेजिमेंट के साथ पूर्वी सिक्किम में सेवारत थे। 4 अक्टूबर 1968 को खच्चरों का काफिला ले जाते वक्त पूर्वी सिक्किम के nathula के पास उनका पांव फिसल गया और तीन दिन तक न लौटने पर उनके सीनियर ऑफिसर ने उन्हें भगोड़ा घोषित कर दिया। लेकिन उन्होंने अपने साथी सैनिक के सपने में आकर अपने शरीर के बारे में जानकारी दी। उन्होंने सपने में अपने साथी को बताया कि घाटी में गिरने से उनकी मृत्यु हो गई है। पानी का तेज बहाव उनके शरीर को बहाकर दो किलोमीटर दूर ले गया है। खोजबीन करने के तीन दिन बाद भारतीय सेना को बाबा हरभजन का पार्थिव शरीर उसी जगह मिल गया। कहा जाता है,
रात को इनके साथी को इनने सपने में बताया कि मेरा मंदिर और समाधि बना देना और मैं आगे भी ऑन ड्यूटी हूँ, सर्विस करूँगा, मेरी आत्मा सर्विस करेगी।
लोगों में इस जगह को लेकर बेहद आस्था थी। लिहाजा श्रद्धालुओं की सुविधा को ध्यान में रखते हुए भारतीय सेना ने 1982 में उनकी समाधि को 9 किलोमीटर नीचे बनवा दिया, जिसे अब बाबा हरभजन मंदिर के नाम से जाना जाता है। हर साल हजारों लोग यहाँ दर्शन करने आते हैं। उनकी समाधि के बारे में मान्यता है कि यहाँ पानी की बोतल कुछ दिन रखने पर उसमें चमत्कारिक गुण आ जाते हैं और इसका 21 दिन तक सेवन करने से श्रद्धालु अपने रोगों से छुटकारा पा लेते हैं। कहा जाता है कि मृत्यु के बाद भी बाबा हरभजन सिंह nathula के आसपास चीन की गतिविधियों की जानकारी अपने मित्रों को सपनों में देते रहते हैं, जो हमेशा सच साबित हुई।
इसी तथ्य के आधार पर उनको मरणोपरांत भी भारतीय सेना में सेवा में रखा गया। उनकी मौत को 48 साल हो चुके हैं, लेकिन आज भी बाबा हरभजन सिंह की आत्मा भारतीय सेना में अपना कर्तव्य निभा रही है। बाबा हरभजन सिंह को nathula का हीरो भी कहा जाता है। बाबा के मंदिर में बाबा के जूते और बाकी सामान रखा गया है। भारतीय सेना के जवान बाबा के मंदिर की चौकीदारी करते हैं और रोजाना उनके जूते पॉलिश करते हैं, उनकी वर्दी साफ करते हैं और उनका बिस्तर भी लगाते हैं। वहां तैनात सिपाहियों का कहना है कि साफ किए हुए जूतों पर कीचड़ लगी होती है और उनके बिस्तर पर सिलवटें देखी जाती हैं। बाबा की आत्मा से जुड़ी बातें भारत ही नहीं, चीन की सेना भी बताती है। चीनी सिपाहियों ने भी उनके घोड़े पर सवार होकर रात में गश्त लगाने की पुष्टि की है। भारत और चीन आज भी बाबा हरभजन के होने पर यकीन रखते हैं और इसीलिए दोनों देशों की हर फ्लैग मीटिंग पर एक कुर्सी बाबा हरभजन के नाम की भी रखी जाती है। सारे भारतीय सैनिकों की तरह बाबा हरभजन को भी हर महीने वेतन दिया जाता है। सेना के पैरोल में आज भी बाबा का नाम लिखा हुआ है। सेना के नियमों के अनुसार ही उनकी पदोन्नति भी होती है। अब बाबा सिपाही से कैप्टन के पद पर आ चुके हैं। हर साल उन्हें 15 सितंबर से 15 नवंबर तक दो महीने की छुट्टी दी जाती है और बड़ी श्रद्धा के साथ स्थानीय लोग और सैनिक एक जुलूस के रूप में उनकी वर्दी, टोपी, जूते और साल भर का वेतन दो सैनिकों के साथ सैनिक गाड़ी में nathula से न्यू जलपाईगुड़ी रेलवे स्टेशन लाते हैं। वहां से डिब्रूगढ़ अमृतसर एक्सप्रेस से उन्हें जालंधर लाया जाता है। गाड़ी में उनके नाम का टिकट भी बुक कराया जाता है। यहाँ से सेना की गाड़ी उन्हें उनके गांव तक छोड़ने जाती है, जहां पहुंचकर उनका सारा सामान उनकी मां को सौंपा जाता है और फिर दो महीने की छुट्टियां खत्म होने के बाद बाबा को उनके सभी सामान के साथ वापस ड्यूटी पर लाया जाता है। भारतीय सीमा पर तैनात देश का ये अमर जवान भारत सरकार के द्वारा 26 जनवरी उन्नीस सौ उनहत्तर को महावीर चक्र से सम्मानित किया जा चुका है।
अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। FactYafiction.